वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to study for civil services backup channel. मेरा नाम सुमेधा ग्रेरी है और हिस्ट्री के सेशन में हम पढ़ रहे थे पावर्स ऑफ द किंग, जो कि कंट्रोल किए जाते थे किन में, फाइव काउंसिल्स के द्वारा। ठीक है, संगम एरा में जो पावर किंग की वो किन, कितने काउंसिल्स के द्वारा जो है, अ, कंट्रोल की जाती थी, तो पाँच काउंसिल्स के द्वारा। उनको क्या बोलते थे, उनको महासभास बोलते थे। ठीक है, ये हमने देख लिया था पिछले लेक्चर में कि उनको क्या बोलते थे, महासभास। और कौन कौन से थे वो, मिनिस्टर थे आपके, प्रीस्ट, कमांडर, एनवॉय, एम्बेसडर और डिटेक्टिव। ठीक है, तो कौन कौन से थे, मंत्री, पुरोहित, सेनापति, दूत या राजदूत और गुप्तचर। ठीक, ये आपके पाँच काउंसिल होते थे किंग के, मतलब इसकी मदद से, इन लोगों की मदद से, इन काउंसिल्स की मदद से राजा जो है राज करते थे। ठीक है, इनको क्या बोलते थे इन पाँचों काउंसिल को, महासभास। ठीक, क्या बोलते थे, महासभास। अब सिटी एडमिनिस्ट्रेशन, सिटी कैसे, अ, को एडमिनिस्टर कैसे करते थे, किस तरीके से डिवाइडेड थी। ठीक है, तो पूरे कंप्लीट स्टेट को क्या बोला जाता था संगम एरा में, मंडलम बोला जाता था। क्या बोला जाता था, मंडलम। अब कभी भी ये पूछा जाए कि मंडलम वर्ड किस चीज़ को डिनोट करता है, तो मंडलम आपका स्टेट को डिनोट करता है, एक पूरा प्रदेश। ठीक, the mandalam was divided into Nadu. Nadu को फिर उर में डिवाइड किया जाता था। उर क्या होता था, उर एक तरीके का टाउन होता था। क्या, टाउन। ठीक है, which was a large village. ठीक, a small village और an ancient village etcetera are described in different forms. ठीक है, उर क्या है, एक लार्ज विलेज है। ठीक, स्मॉल विलेजेस और बहुत पुराने ओल्ड विलेजेस को अलग-अलग टर्म्स में डिफाइन करते थे। तो सिटी एडमिनिस्ट्रेशन क्या है कि आपका एक कंप्लीट स्टेट को क्या बोलते थे, मंडलम। ठीक है, जैसे बोला, बोला जाता था चोला मंडलम बोलते हैं हम। ठीक है, तो मंडलम क्या था, उसको फ-, एक पूरा स्टेट था, उसको फिर डिवाइडेड किया गया नाडु में, नाडु को फिर उर में। ठीक है, अब आ जाते हैं रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन पे। तो the most prominent source of revenue was land tax. Land का जो टैक्स था, जमीनी कर, जमीनी टैक्स जो है वो सबसे बड़ा सोर्स था किसका, रेवेन्यू का। ठीक है, रेवेन्यू जनरेट करने का सबसे बड़ा सोर्स क्या था, सबसे बड़ा स्रोत क्या था, लैंड टैक्स था। उसको क्या बोलते थे, उसको कुदमई बोलते थे। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है ये कि कुदमई क्या था, तो कुदमई आपका स्टूडेंट्स लैंड टैक्स है। ठीक, the unit of the measurement of land was मा एंड बैले। ठीक है, माँ और बैले ये दोनों क्या हैं, ये दोनों हैं आपके लैंड को मेजरमेंट करने के लिए, लैंड को मापने के लिए यूनिट जो इस्तेमाल होती थी उसको बोलते थे माँ और बैले। लैंड टैक्स को क्या बोला जाता था, लैंड टैक्स को बोला, बोला जाता था कुदमई। ठीक, अब in the Sangam era the king was the highest authority for justice. ये तो सभी जानते हैं, अगर किंग राजा राज करते थे, कभी भी देखा गया है, तो वही सबसे बड़े सोर्स क्या होते थे, जस्टिस होते थे, ठीक है। मतलब वही तरीके से सबसे बड़े जस्टिस देने वाला प्रावधान है, या फिर उन्हीं से फिर वो एक तरीके से, जैसे अभी सुप्रीम कोर्ट है, ठीक, तब क्या होता था, किंग होते थे, ठीक है। In the Sangam era there is a mention of Chaturangini, ठीक है, चतुरंगिनी आर्मी, मतलब चार पार्ट्स में डिवाइडेड आर्मी एक तरीके से कहेंगे तो कौन कौन सी, एक तो फुट आर्मी पैदल चलने वाली, एक हैंड आर्मी, हॉर्स आर्मी और चैरियट्स। एक तो पैदल चलने वाली फुट आर्मी, ठीक है, एक जो हैंड से वर्क करे, मतलब जो हाथों के हैंड आर्मी, मतलब जो वेपन्स लेके काम करे, ठीक है, हैंड आर्मी, हॉर्स आर्मी जो घोड़ों पे बैठ के करे, और चैरियट्स यानी रथ आर्मी, ठीक है, रथ, रथ पे चल के जो वार, वार करते थे, ठीक है। एक तो हो गया पैदल इन्फेंट्री आप कह सकते हैं, एक जो नॉर्मली आपके सोल्जर्स होते हैं, इन्फेंट्री नहीं होते, सोल्जर्स होते हैं, वो आपके जैसे तीरंदाजी करके आर्मी होती थी, ठीक है, वैसी आर्मी हो गई आपके हॉर्स आर्मी घोड़े पे बैठ के, और एक चैरियट्स पूरी रथ पे बैठ के, ठीक है। But bulls were ploughed in the places of horses, horses and chariots. अब जब रथ होती थी तो रथ में आपके घोड़े नहीं इस्तेमाल होते थे, रथ में आपके बुल इस्तेमाल होते थे, ठीक है। नेवी का मेंशन है क्या आपके संगम एरा में? तो हाँ, नेवी बिल्कुल मेंशन्ड है आपके संगम एरा में। संगम एरा में आपके नेवी भी मेंशन्ड है, ठीक है। तो रेवेन्यू ADMINISTRATION में क्या सबसे बड़ा स्रोत था आपका रेवेन्यू जनरेट करने का? लैंड टैक्स था, सो खुद में बोलते थे, ठीक है। मेजरमेंट लैंड टैक्स की कौन कौन सी यूनिट है? माँ है और बैले है। संगम एरा में किंग सबसे हाईएस्ट अथॉरिटी थी किसी भी जस्टिस को पाने के लिए, और जो आर्मी थी वो चतुरंगिनी यानी चार पार्ट्स में डिवाइडेड थी, चार आर्मी थी, foot army, hand army, horse army और चैरियट्स, ठीक है। अब जो चैरियट्स यानी जो रथ थे उनमें घोड़े नहीं होते थे, उसमें उनमें क्या होते थे, बुल्स होते थे, ठीक। नेवी, नेवी का भी मेंशन है आपके संगम एरा के रेवेन्यू ADMINISTRATION में, ठीक है। सिटी कैसे डिवाइडेड थी? सिटी को एक कंप्लीट स्टेट को हम एक पूरे प्रदेश को क्या बोलते थे, मंडलम। मंडलम फिर डिवाइडेड था नाडु में, नाडु उर में। उर क्या था, एक बड़ा टाउन था, ठीक है। उसमें क्या क्या होते थे, उसमें एक लार्ज विलेज होता था, छोटा और एंशिएंट कई सारे विलेजेस होते थे। तो एक बड़े टाउन को हम क्या बोलते थे, उर बोलते थे, ठीक है। ये था आपका पूरा जो है सिटी ADMINISTRATION और रेवेन्यू ADMINISTRATION संगम एरा के टाइम का, ठीक है। I hope आपको लेक्चर समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अभी तक अगर आपने चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कीजिए और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलिए। Thank you so much for watching.